एक बड़ी पुरानी कहावत है कि अकाल पड़े तो पीहर और ससुराल में एक साथ पड़ता है। पाकिस्तान के साथ कुछ ऐसा ही हो गया है। तालिबान ने आखिरकार बड़ा वाला एक्शन ले ही लिया है पाकिस्तान के ऊपर, बहुत भयंकर वाला। स्थिति ऐसी है कि चमन बॉर्डर पर जितने हॉस्पिटल हैं सबको कह दिया गया है कि अभी हाई अलर्ट पर रहो, अभी और भी आने बाकी हैं। कितने की संख्या में ऊपर गए हैं ये इस वक्त सही सही सामने भी नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ स्थिति बहुत ज़्यादा भयानक है। धड़ाधड़ तालिबान की गाड़ियां निकली जा रही हैं और पहुंच रही है चमन बॉर्डर पर। जानेंगे क्या कुछ हुआ है यहाँ पर। तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के सचमुच बुरे दिन तो आ ही गए हैं। अब 27 देशों ने भी ऊपर से ऐसे समय में ठोक दिया है अच्छे से पाकिस्तान को। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक ना बड़ी अजीब सी खबर आई थी, तब सोचने को मजबूर कर दिया था इस चीज ने कि तालिबान के दिमाग को आखिर किसने इस तरीके से मोड़ दिया है और वो लोग जो नेचुरली हैं आतंकी और बिल्कुल जिद्दी दिमाग के, जिनको न तो जियोपॉलिटिक्स का आइडिया है न पॉलिटिक्स का आइडिया है, उसने कैसे इस बात को कह दिया कि हम भारत के साथ खड़े हैं, भारत चाबहार पोर्ट को जोड़ दे नॉर्थ कॉरिडोर से, नॉर्थ कॉरिडोर प्रोजेक्ट को हमारी तरफ से ले जाए, इसके लिए भी हम भारत के साथ तैयार हैं और हम सुरक्षा भी देंगे, भारत को पूरी तरीके से मजबूत बना कर रखेंगे। इसके अलावे तालिबान ने यह भी कहा कि हम चाहते हैं कि भारत के साथ हमारे रिश्ते मजबूत हों और हम उनके प्रोजेक्ट्स जल्दी से जल्दी शुरू कर सकें। भारत अगर चाहता है प्रोजेक्ट शुरू करना तो शुरू करे। निवेश के लिए भी भारत के सामने तालिबान ने रिक्वेस्ट की कि आप यहाँ पर निवेश करें, पैसा डालें। अब असली वजह क्या है, क्यों तालिबान इतना ज़्यादा परेशान है इस चीज़ को लेकर और क्यों यही परेशानी पाकिस्तान के साथ अब एक जंग के रूप में बदल गई। दरअसल हुआ क्या है, एक तो तालिबान ने हाल में जो नक्शा दिया उस नक्शे में हालांकि अजीब तरीके से ये नक्शा बनाया गया, पर तालिबान ने अपना मकसद साफ कर दिया कि उसका जो अपना नक्शा है उस नक्शे के हिसाब से वो पाकिस्तान के एक बड़े हिस्से पर कब्जा करेगा। पाकिस्तान के एक बड़े हिस्से को वो अपना मानता है, इसलिए उसकी रेखा बढ़ेगी और बढ़कर घुसेगी पाकिस्तान के अंदर। ये बात उसने अपने मैप में साफ कर दिया। हालांकि इस मैप का विरोध पाकिस्तान ने उसी समय किया कि आप ये मैप क्यों बना रहे हो, ये गलत है, ये सही नहीं है। करीब कहा जा रहा है कि एक मिलियन डॉलर खर्च हो गया है इस मैप को बनाने में। पर इतना जरूर है, अपने बारे में तालिबान क्या सोचता है वो इस मैप से निकल कर आ गया कि पाकिस्तान और तालिबान का एक समय विलय हो जाएगा। पर बात थी नॉर्थ कॉरिडोर को आखिर भारत के साथ मिलकर क्यों आगे बढ़ाना चाह रहा था अफगान, तो इसके पीछे कारण है। कारण ये है कि इस वक्त क्या होता है, जितने भी ट्रेड के लिए चीजें आती हैं, व्यापार के लिए चीजें आती हैं, वो पहले पहुंचती है इस स्पिन बोल्डक जगह पे, और इस जगह से लंबी लंबी लाइनें लगी रहती हैं ट्रकों की, लोगों की, और एक एक करके पाकिस्तानी सेना यहाँ पर चेक करते हैं, हाँ किसके डॉक्यूमेंट ठीक है, कौन सा माल कहाँ जाना है। फिर यहाँ से जब क्लियरेंस मिलता है पाकिस्तानी सेना द्वारा, तो ये सारे माल पाकिस्तान के अलग-अलग पोर्ट में पहुँचते हैं, बंदरगाहों में पहुँचते हैं, और फिर बंदरगाहों से ये दुनिया के कोने में जाते हैं। अब ऐसा मत सोचिए कि अफगानिस्तान तालिबान के अंदर है तो व्यापार नहीं कर रहा है, व्यापार कर रहा है। मसाले, मेवे, काजू, पिस्ते, बादाम, इन सब का ये शुरू से करते आए हैं व्यापार और आज भी व्यापार कर रहे हैं। लेकिन इनके पास रास्ता कैसा है? रास्ता इनके पास यही है, स्पिन बोल्डक में जाओ, वहां से फिर पाकिस्तान की सेना के अनुसार कागज वागज दिखाओ और उनके रूट को फॉलो करते हुए बाकी जगह भेजो माल। अभी भी ये व्यापार चल रहा है। जब अफगानिस्तान में तालिबान का राज नहीं था, अफगानिस्तान में जिस समय गनी की सरकार हुआ करती थी, उस समय इतनी समस्याएं पाकिस्तान को नहीं होती थी, क्योंकि ये लोग आक्रामक नहीं थे। पर तालिबान के आने के बाद स्थिति बदलती गई। अब पाकिस्तानी सेना क्या करती है, आजकल यहाँ पर मनमानी करना पाकिस्तानी सेना ने शुरू कर दिया है। एक तो घंटों ये लाइन में खड़े हैं, उसके बाद जब ये पाकिस्तानी सेना के पास पहुंचते हैं तो किसी के कागजात को ये बता देते हैं ये गलत है, ये सही नहीं है, किसी चीज को गलत बता देते हैं, कोई माल को वापस लौटा देते हैं। अब इससे यहाँ पर जो भारी भीड़ लग रही थी वो धीरे-धीरे परेशान होने लगी। अफगानिस्तान को समझ में आने लगा कि अब हमारा व्यापार पर ये पूरी तरीके से रोक लगाना चाहते हैं या हमसे और भी ज्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं। और इससे पहले भी एक केस हो गया जब भारत ने ह्यूमैनिटेरियन एड के नाम पर, मानवीय सहायता के नाम पर गेहूं वगैरह भेजे, तो कहा जाने लगा कि रास्ते में ही पाकिस्तान ने बदल लिया और बदल कर गेहूं पहुंचा दिए या बहुत सारे गेहूं लूट लिए। तो भारत ने कहा था चलो छोड़ो, हम अब पाकिस्तान से नहीं, हम चाबहार के रास्ते भेजेंगे, और चाबहार के रास्ते भारत ने भेजा भी था। इसका फायदा तालिबान को मिला। तालिबान ने देखा इधर से जो माल आया एकदम सही सलामत आया, तो तालिबान भारत से ये कहने लगा कि आप नॉर्थ कॉरिडोर को जिंदा करो, आप नॉर्थ कॉरिडोर को हमारी तरफ से भी जिंदा कर दो, मतलब हमारी तरफ से भी ले आओ, ताकि हम अब सीधे-सीधे व्यापार कर सके सेंट्रल एशिया से और बाकी जगहों से, हमें पाकिस्तान की जरूरत ना पड़े। अब यही ही स्पिन बोल्डक इलाका इस वक्त सबसे बड़ी टेंशन का कारण बन गया है। यहाँ पर शुरू हो गया है।
एक तरीके से जंग। और कहा जा रहा है कि इस बार स्पिन बोल्डक चमन सीमा पर पाकिस्तान के अंदर घुसकर तालिबान लड़ाकों ने हमला करना शुरू कर दिया है। कई तरफ धुआं और धुआं ही दिखाई दे रहे हैं। 20 से 35 लोग तो घायल हैं, 5 लोग उसी जगह पर ऊपर चले गए हैं। अब ये संख्या आधिकारिक है, कहा जा रहा है ये संख्या बहुत ज़्यादा है, क्योंकि चमन के अस्पतालों को कह दिया है कि हाई अलर्ट में रहो भैया, अभी और आने बाकी है। अब पाकिस्तान को समझ में नहीं आ रहा है, इसने सेना को भेज दिया है, भारी संख्या में सैनिकों की तैनाती भी हो गई है। तो उधर तालिबान ने भी अपने लड़ाकों को अमेरिकी हथियारों के साथ भेजना शुरू कर दिया है। फिलहाल सीमा से होने वाले व्यापार और लोगों की आवाजाही को भी रोक दिया गया है। पाकिस्तानी सेना को आशंका लग रहा है कि तालिबानी लड़ाके अब फिर से हमला करने आएंगे। वैसे आपको बता दें, जैसा कि हमने कहा, दोनों के बीच झगड़े का सबसे बड़ा वजह यही रहा है कि ये मानते हैं कि डूरंड लाइन के उधर हमारी सीमा है, इसलिए यहाँ पर हमारे हिसाब से चलो। खैर, जहाँ एक तरफ ये हो रहा है तो वहीं 27 देश भी टूट पड़े हैं इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर। दरअसल जीएसपी प्लस का स्टेटस पाकिस्तान का खत्म हो रहा है और इस खत्म होते हुए स्टेटस के बीच यूरोपीय यूनियन ने मानवाधिकार को लेकर कई पॉइंट्स दिए हैं और अगर इसमें सक्षम नहीं होता है, पास नहीं होता है पाकिस्तान, तो जीएसपी प्लस का स्टेटस उससे छीन लिया जाएगा और इस चीज़ के लिए इन्होंने नोटिस भी इशू कर दिया है। 2023 इसकी डेडलाइन है और अब यूरोपीय यूनियन टीम गठित करके एक बार फिर से देखना चाह रही है कि पाकिस्तान ने अपने आप को बदला है या नहीं बदला है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान खुद को बदलेगा? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।